जय हिंद दोस्तों, आप सभी का Siddhartha sir यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज का जो वीडियो है ये आप लोगों के लिए स्पेशल है, जो टेट की तैयारी कर रहे हैं। किसी भी टेट हो, चाहे मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती हो, चाहे यूपी टेट, चाहे रीट, चाहे छत्तीसगढ़, चाहे हरियाणा, चाहे सी टेट, ये सभी टेटों के लिए है। तो आप लोग वीडियो को पूरा अंत तक देखिए। संस्कृत वीडियो की बहुत समय से मांग चल रही थी, तो आज के स्पेशल वीडियो में हम संस्कृत का ही पूरा पेपर कराने वाले हैं। तीस क्वेश्चन आपको अपनी तैयारी जांचना है, तीस में से आपके कितने आते हैं, उसके बाद कमेंट बॉक्स में मुझे बताना है। अगर आपका पच्चीस स्कोर रहता तो बहुत अच्छा स्कोर है, ठीक है। तो चलिए, तो यहाँ से पहला क्वेश्चन करते हैं हम आपके सामने। गद्य शिक्षणस्य प्रमुख उद्देश्य अस्ति। तो देखो यहाँ से आ, कह रहे हैं कि जो गद्य शिक्षण है जिसका प्रमुख उद्देश्य होता है भाषा ज्ञान, ग्रहण अभिव्यक्ति, द्विभाषा ज्ञान, रसानुभूति। <coughs> तो याद रखियो, तो यहाँ से आपका जो आंसर हो जाएगा, याद रखियो ग्रहण अभिव्यक्ति। तो जो गद्य शिक्षण का जो प्रमुख जो उद्देश्य होता है ग्रहण अभिव्यक्ति है, ठीक है। तो चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, और ये इकसठ से लेकर नब्बे तक आपके क्वेश्चन रहेंगे, पूरा पेपर। शिक्षणे मूल्यांकनस्य उपयोगी संसी, तो यहाँ से संति है, तो यहाँ से आपको बताना है बैनम अधिगमार्थ प्रेरणा शैक्षिक निर्देशनम सर्वे। तो देखिए यहाँ से कह रहे हैं कि शिक्षण मूल्यांकन में सब उपयोगी क्या है, तो याद रखियो जो उपयोगी है वो आपका क्या हो जाएगा यहाँ से सर्वे, सभी, ठीक है, सर्वे। तो यहाँ से अगला क्वेश्चन यहाँ से सिक्सटी थ्री, भंडारकर भंडारकर पदार्थ अपरम नाम किम। तो सूत्र विधि, सहयोग पद्धति, अनुवाद पद्धति और अगला है व्याख्या पद्धति। तो यहाँ से इसका मतलब है कि जो भंडारकर है जो दूसरा नाम क्या है, तो याद रखियो यहाँ से जो आपका आंसर हो जाएगा अनुवाद पद्धति। तो क्या हो जाएगा अनुवाद पद्धति। तो क्वेश्चन नंबर यहाँ से हो जाएगा सिक्सटी फोर, संस्कृतस्य प्रतिष्ठाने का सर्वोत्तम विधि। तो जो सर, संस्कृतम जो प्रतिष्ठान या कह सकते हैं यहाँ से आ, सर्वोत्तम विधि कौन सी है? अनुवाद शिक्षणम, संभाषण द्वारा शिक्षणम, या शिक्षकस्य योग्यतायाम और शिक्षकस्य विषय ज्ञाने। तो यहाँ से जो आपका आंसर हो जाएगा फोर का, तो याद रखियो संभाषण द्वारा शिक्षणम।
क्वेश्चन नंबर है सिक्सटी फाइव, क्रीड़ा पद्धति प्रवर्तका का। तो ऑप्शन यहाँ से कुक महोदय, फ्रॉबेल महोदय, बुश महोदय या भंडारकर महोदय। तो देखिए यहाँ से अगर अपन बात करते हैं कि क्रीड़ा का जनक कौन है, तो याद रखिए यहाँ से आंसर हो जाएगा आपका कुक महोदय। तो आंसर क्या हो जाएगा फिर सिक्सटी फाइव का कुक महोदय। अगला क्वेश्चन है, विश्लेषणात्मक पद्धता शिक्षण सूत्रम अस्ति। तो पहला है ज्ञातात अज्ञातम प्रति, दूसरा है संपूर्णता संपूर्णात अंश प्रति और स्थूलात सूक्ष्म प्रति, आगमनतात निगमनम प्रति। तो यहाँ से सिक्सटी सिक्स का आपको बताना है। तो यहाँ से कह रहे हैं कि जो संपूर्ण से अंश की ओर जो शिक्षण है जो कौन सा होता है, तो देखो यहाँ से सिक्सटी सिक्स का जो आपका आंसर हो जाएगा संपूर्ण अंश प्रति। तो देखो इसलिए का विश्लेषणात्मक पद्धति जो आ, क्या हो जाएगा संपूर्ण से अंश की ओर। तो यहाँ से जो ऑप्शन जो बन रहा है आपका वो सेकंड बन जाएगा, ठीक है। सिक्सटी सेवन है शिक्षा शास्त्रस्य अध्ययनम किमर्थ? शिक्षक पदम प्रतुम, शिक्षण कौशलम प्रतुम और शिक्षा शास्त्रम इति विरुद्धम प्रतुम, संस्कृत संभाषण कौशलम प्रातुतम। तो शिक्षा शास्त्र का अध्ययन कौन हो सकता है? तो यहाँ से सिक्सटी सेवन का आंसर क्या हो जाएगा? शिक्षण कौशलम प्रथम। तो क्वेश्चन नंबर है आपका सिक्सटी एट, अभिनय विधे प्रयोगा कुत्र स्यात्? नाटक शिक्षणे, गद्य शिक्षणे, पद शिक्षणे, निबंध शिक्षणे। तो इसमें से आपको बताना है सिक्सटी एट का। तो अभिनय विधि किससे प्रयोग होती है, इसका मतलब ये है, तो याद रखियो सिक्सटी एट का क्या आंसर हो जाएगा? नाटक शिक्षणे से। क्वेश्चन नंबर है व्यवहारवादस्य जनका को अस्ति? Freud, Easton, Watson, Skinner. तो बताइए यहाँ से व्यवहारवाद का जनक कौन हो सकता है? तो सिक्सटी नाइन का आंसर क्या हो जाएगा? वाटसन साहब। क्वेश्चन नंबर है सेवेंटी, का नाम शिक्षा भवति? एकम पुस्तकम, वस्तु, शिक्षकाधीना, ज्ञानम अनुवस। तो बताइए यहाँ से सेवेंटी का आंसर क्या होगा? तो सेवेंटी का नाम शिक्षा भवती तो ज्ञानम अनुभव। तो यहाँ से आंसर क्या हो जाएगा आपका? फोर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन है, वैदिक काले आर्मादेव संस्कारात परम शिक्षाया प्रारंभ। तो बताइए यहाँ से गर्भाधान, उपनयन, नामकरण, कर्णवेद। तो यहाँ से आपको बताना है, तो सेवेंटी वन का आपका जो आंसर हो जाएगा कर्णभेद। संस्कृत व्याकरण शिक्षणस्य रीति विद्यते। तो यहाँ से बताइए आगमन रीति, निगमन रीति, आगमन निगमन रीति, सूत्र रीति। तो यहाँ से कह रहा है कि जो सबसे अच्छी जो विधि कौन सी हो सकती है संस्कृत व्याकरण के लिए, तो याद रखिए वो कौन सी हो जाएगी, आगमन निगमन दोनों विधि। बुद्धो इनपुट अस्ति, तो बताइए श्रवण पठन भाषण श्रवण पाठन। तो सेवेंटी थ्री का बताना है बुद्धो इनपुट अस्ति। तो देखिए जो बुद्धो इनपुट अस्ति मतलब ये जिसको सुना जा सकता है, तो याद रखिए श्रवण पठन कहते हैं। तो सेवेंटी फोर है, ज्ञातता अज्ञातम प्रति सूत्रस्य प्रयोगा संपाद्यते। तो यहाँ से ज्ञातता अज्ञातम प्रति सूत्रस्य प्रयोगम संपादते श्यामपट कौशले, प्रश्न कौशले, प्रस्तावना कौशले, प्रवाह कौशले। तो सेवेंटी फोर का आपको बताना है, तो याद रखियो प्रस्तावना कौशले। संप्रेषण पाग में भाषा दक्षता अस्ति। तो यहाँ से पहला ऑप्शन है विषय वस्तुना विश्लेषणात् क्षमता, भाषायं भाषायं श्लेषण कौशलम, भाषाया प्रवाहिता, भाषाया व्याकरण ज्ञानम। तो सेवेंटी फाइव का आप लोगों को बताना है, तो याद रखिए यहाँ से आंसर क्या हो जाएगा, विषय वस्तु विश्लेषण क्षमता। तो यहाँ से अगला है व्याकरण का क्वेश्चन है, कह रहे हैं वा व्यंजनस्य उच्चारण स्थानस्य अस्ति। तो ये कह रहे हैं, तो बताइए यहाँ से सेवेंटी सिक्स का कंठोष्टम, कंठतालु, दंतोष्टम और जीवामूलम। तो सेवेंटी सिक्स का आपका आंसर क्या हो जाएगा, जो इसका स्थान है वो उच्चारण कहाँ से होता है, दंतोष्टतम। तो याद रखियो ये आप एक बार देख के जाएं अगर व्याकरण से। तो देखिए यहाँ से सतहत्तर से तिरासी के बीच में आपका, मैं थोड़ा ऊंचा कर दें, सतहत्तर से तिरासी के बीच में एक पद दिया है, इसको आप लोग रीड करेंगे और उसके बाद आप आंसर देंगे यहाँ से, ठीक है। तो ये रीड करके तो मैं आगे बढ़ता हूँ, यहाँ से देखो आगे बढ़ते हैं। का अनेक रूपा विद्यते, पुरुष, पुरुषा, नृपनीति, बारंगना, बादन्य। तो सेवेंटी सेवन का आंसर क्या हो जाएगा, नृपनीता।
सेवेंटी एट है प्रियवादिनी इत्रस्य का प्रत्यय, इसमें कौन सी प्रत्यय? णी, इनी, इन, नी। तो आपका बताना है सेवेंटी एट का। तो यहाँ से प्रियवादिनी में कौन सी, तो याद रखना है णी। तो यहाँ से सेवेंटी एट का क्या हो जाएगा? पहला आंसर। सेवेंटी नाइन है नित्य व्यया इत्र इत्यत्र समासा का, तो इसमें कौन सा कर्मधारय है? अव्ययीभाव समास, बहुब्री दुख। तो सेवेंटी नाइन का जो आपका आंसर हो जाएगा नित्य व्यया में जो समास होगा वो बहुब्री होगा। क्या होगा? बहुब्री। सेवेंटी एट है बारंगनेव इत्रत इत्रत का संधि, तो बताइए कौन सी संधि है? यड़ संधि, गुण संधि, दीर्घ संधि, अयादि संधि। तो एट्टी का आंसर क्या हो जाएगा? गुण संधि। तो क्या हो जाएगा? गुण संधि। श्लोके अस्मिन छंदा किम, तो बताइए इस, इस श्लोक में कौन सी छंद थी? उपेंद्र वज्रा, वंश्यस्तम, प्रहरी या बसंत लिका। तो देखिए बसंत लिका यहाँ से जो एट्टी वन है आपका आंसर क्या हो जाएगा? बसंत लिका। देखो बसंत लिका की विशेषता इसमें अट्ठारह वर्ण होते हैं। तो देखो एक बार मैं आप लोगों को गिना के दिखा दूं, यहाँ से ये जरूर देख लेना, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह और चौदह। तो ये इस किसकी विशेषता होती है? याद रखियो बसंत लिका की विशेषता होती है। किसकी होती है? बसंत लिका की ये विशेषता होती है। चौदह वर्ण उसको बसंत लिका में होते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है एटी टू, सत्य इति पदस्य विलोम पदम किम भवेत्। तो एटी टू का आंसर क्या हो जाएगा? अनरता। तो क्या हो जाएगा? अनरता। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ से एटी थ्री, दयालु रपि इत्यत्र का संधि विच्छेद। तो ये आपको बताना पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। एटी थ्री का बताना है। तो देखिए मैं आप लोगों को बता दूं, एट टू थ्री का जो बनता है इसका संधि दयालुआ प्लस अपी। तो याद रखिए यहाँ से आंसर क्या हो जाएगा आपका? सेकंड हो जाएगा। तो देखिए यहाँ से ये है आपका गद्यांश अत का, अत का नाम संस्कृति, इसे आपको पढ़ना है अच्छे से पूरा रीड करके, और उसके बाद यहाँ से आपको अच्छे से पढ़ लेना है। और फिर इसके बाद यहाँ से आपको इसके आंसर मिलेंगे। तो देखो मैं पहला क्वेश्चन पढ़ता हूँ, सर्वभूतेषु की दृश्य व्यवहार करणीय है? मातृवत, आत्मवत, पितृवत, लोष्टवत। तो यहाँ से एट्टी वर का हो जाएगा सभी लोग आत्मवत।
तो देखिए यहाँ से आपको कैसे आंसर होगा, देखो आत्मवत सर्वभूतेषु। तो आंसर यहाँ से इसी तरीके से आपको देखना है, अच्छे से पढ़ना है।